हर्चट मैया की कहानी प्राचिल कार्म में गौलन थी उसका प्रसब काला तेंतर निकट था एक और वाय प्रसब से व्याकुल थी और दूसरी और उसका मन गौरस दूद दही बेशने में लगा हुआ था उसने सोचा कि यदि प्रसब हो गया तो गौरस यूही पढ़ा रह जा बैब बच्चे को महीं छोड़कर पास के गाउं में दूद दही बेशने चली गई सायोग से उस दिन हल सटी थी गाए भैस के मिस्सर दूद को केबल भैस का दूद बताकर उसने सीरे साथे गाउं के लोगों में बेश दिया उदर जिस जरवेड़ी के नीचे उसने किसान हल जोत रहा था अचानक उसके बैल भड़क उठे और हल चेट का हल का फल सरीर में घुषने से वह बालक मर गया इस घटना से किसान बहुत दुक्य हुआ उसने हिम्मत और धहर से काम लिया उसने जरवेरी के काट और सही बच्चे के सिर चिरे हुए पेट में टाके ल लगी कि अधि मैंने जूट बोलकर गाय का दूद ना बेचा होता और गाओं के स्त्रियों का धर्म भष्ट ना किया होता तो मेरे बच्चे की है दसा न होती अता पहुंचे लोटकर सब बातें गाओं वालों को बता कर पास्चित करना चाहिए ऐसा निच्चा कर वह उस गा से च्छमा कर दिया और आशिरवाद दिया बहुत सी इस्त्रियों दोरा आशिरवाद लेकर जब वह ना जहरवेरी के नीचे पहुंची तो यह देखकर आश्चे रह गई बहां उसका पुत्र जीवी तवस्ता में पड़ा है तब ही उसने स्वार्थ के लिए जूर बोलने क को ब्रह्म हत्या के समान समझा और कभी जूट न बोलने का प्राण लिया बोलो हर्चत महिया की जैसे उसके बच्चे के प्राण बापिस किये हर्चत महिया सभी के बच्चों की रक्षा करें